Astrology Simpliyfied में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि जो भी लग्न से जो चौथा भाव रहता है वो आपका सुख भाव कहलाता है। यहाँ से आपको भूमि, भवन, वाहन, माता आदि का सुख के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो सुख भाव होने के कारण आपने अनुभव किया होगा कि यहाँ पे जो भी क्रूर ग्रह, पापी ग्रह जो हैं, शनि, राहु, सूर्य, मंगल, अगर इनकी उपस्थिति वहाँ पे बनती है चौथे भाव में, तो आपने अनुभव किया होगा कि आपको ये सब सुख तो प्राप्त है पर उनका आनंद नहीं ले पाते हो। आपके पास भूमि है, भवन है, वाहन है, माता जी है, परंतु आपको उनसे उनसे जो सुख प्राप्त होना चाहिए, भौतिक सुख प्राप्त होना चाहिए, आपके वो भूमि से, वाहन से, भवन से जो सुख मिलना चाहिए, भौतिक सुख मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पाता है। तो इस तरह आपने अनुभव किया होगा कि जब भी आपकी जो भी लग्न की कुंडली हो, आप देखें कि अगर यहाँ पे सुख भाव में या लग्न से चौथे भाव में, जिसको सुख भाव कहते हैं, वहाँ पे अगर पापी और क्रूर ग्रह शनि हो, या उसकी जगह पे शनि की जगह राहु हो, या राहु की जगह मंगल हो, या सूर्य हो आपकी कुंडली में, तो आप अनुभव करेंगे कि उस चौथे भाव से संबंधित जो सुख हमें प्राप्त होना है वो हमें उसका हम आनंद नहीं ले पाते हैं। तो आप इस कुंडली में देख सकते हैं कि वृषभ लग्न की कुंडली है, यहाँ का चौथा भाव जो है सुख भाव है, यहाँ पे पाँच नंबर की राशि में शनि बैठा हुआ है। तो आप आपकी कुंडली में को देख लीजिए कि चौथे भाव में कौन सा ग्रह, ऐसा पाप ग्रह जो है, जो हमने बताया, शनि, राहु, <clears throat> मंगल, सूर्य आदि बैठे हों, तो आप अनुभव करेंगे कि चौथे भाव से संबंधित जो हमें सुख मिलना चाहिए वो आपको प्राप्त नहीं होगा। ये संक्षिप्त से जानकारी हमने देने का प्रयास किया है। आपको अगर अच्छे लगे तो आप हमारी जो चैनल है Astrology Simpliyfied यूट्यूब पे, तो आपने अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए और उसे बेल आइकन भी क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारे जो वीडियो हैं जब भी अपलोड हो तो आपको इसकी इंफॉर्मेशन प्राप्त होगी और इमीडिएटली आप उसको देख पाएंगे। साथ साथ में आप हमारे से कंसल्टेशन, अपॉइंटमेंट, परामर्श आदि भी प्राप्त कर सकते हैं। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियो को लाइक किया, शेयर किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।